Hello Friends, आज हमें ERP के बारे में चर्चा करेंगे. What is ERP? इसका पूरा नाम Enterprise Resource Planning है. ERP शब्द जो है वह बिजनीस से संबंधित है तथा यह एक प्रकार का Management Software है जो की बिजनीस प्रोसेसर को Automatic कर देता है. Enterprise Resource Planning एक बिजनीस Management Software है जिसके द्वारा बिजनीस के जितनी भी Department है उनको एक साथ मैनेज कर सकते हैं तथा Company के अंदर होने वाले सभी कारिय, सर्विस तथा Human Resource को Automatic कर सकते हैं. Enterprise Resource Planning का मतलब है कि Enterprise से संबंधित जितनी भी Resource है उनकी Planning कैसे करनी है? Enterprise Resource Planning का उद्देश्य सही सूचना को सही समय में सही व्यक्ति को उपलब्द कराना है. किसी भी Business में छोटा हो या बड़ा उसमें बहुत से Department होते हैं जैसे Accounting, Finance, HR, Service, Inventory, CRM, Customer Relationship Management, SCM, Supply Chain Management, Manufacturing, Planning, Marketing, Sales or Near Department. ERP इन सभी को एक साथ Integrate कर देता है अत्वा जोड़ देता है जिससे कि हमें एक ही जगह पर सभी Department का पता चल जाए. ERP में सभी Department का अपना अलग सिस्टम होता है परंतो इसके द्वारा सभी Department पूरी Company को सूचना शेयर कर सकते हैं. Sarupratham Enterprise Resource Planning System 1972 में विक्सित हुआ था जिसका नाम SAP था. प्लीस लाइक अबस्क्राइब मैं चानल